अब दोस्तों सागत है आपका हमारे चैनल में आज किस वीडियो में आपन बात करेंगे दोस्तों मिवी.in से अगर आप पॉडक्ट लेते हैं तो कैसे आप उसको कैंसल कर सकते हैं और कैसे अगर आपने उसको पेमिंट कर दिया है ऑनलाइन कैसे आप उसको रिफन पा सकते हैं क्या इसका प्रोसेस होता है वो सब कुछ हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं तो चैनल पर नए हो आप तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखेगा दोस्तों हमेशा मैं आपको इसलिए कहता हूं कि जब भी आप मीवी का पॉडक्ट लें हमेशा से ही चाहिए आज आप ले चाहिए कल आप ले तो हमेशा उसको कैस तुरंत उसको कैंसल कर दें तो तुरंत ही आपके अकॉंड में रिफंड हो जाएगा इसमें थोड़ा लंबा प्रोसेस जाता है इसलिए या फिर आप उसको कैसर डिलिवर लीजिए अगर आप मीवी डॉट इन से प्रोडक्ट को पर्चेस करते हैं तो या फिर आप क्लिप प्रोसेस करने के बाद लेते हो या बाद में उसको रिफंड करवाते हो तो उसके लिए तो बहुत ही बेकार सर्विस है क्योंकि इसका प्रोसेस होता है सारा इमेल के थ्रोई होता है इनका जो इमेल आईडी है आपका हेल्प लाइन के लिए वह आता है support at me.in जैसे कि आप इस पर देख रहे हैं इस पर आपको इमेल उनको करना होगा अब कंडिशन क्या होती है कि वह आपको बता देता हूं सबसे पहले कि कंडिशन आपको बता देता हूं कि अगर आपने product order कर दिया है और उसको cash on delivery किया है तब तो आपको कोई problem नहीं होगी इसमें अगर आपको cancel करना है तो इससे आप simply ले सकते हैं जैसे कि आपके पास कोई order आया आपने उसको reject करते हैं कि भया हमें नहीं चाहिए आप return ले जा लो तो वहां से आपको कोई problem नहीं होगी आपको pencil कोई दिक्कत नहीं आएगी अब दूसरी condition जो आते ही सबसे पहले main जो होती है लोगों को अगर कोई लोग उसको online payment कर देते हैं तो कैसे आप उसका refund पा सकते हैं तो आपको simple इसमें email करना पड़ेगा support at the red miv.in पर उनको कि भया मैंने अपना ये product purchase किया हुआ है और उसमें order id का number जो होगा जो आपका order number होगा वो आपके miv.in साइड पर mention रहता है कि आपने काउन सा ID का number जो होता है उसमें वो mention रहेगा तो वो उनको mention करना है कि भया ये हमारा order ID number है और इस order को cancel करना है हमें आपका product नहीं लेना है और बाइदद हमें refund भी चाहिए होगा फिर company का reply आता है कि भया सपोज़ आपने उसको नहीं दिया तो company कहेगी कि हमने आगे उसको follow up किया है मतलब आगी जिसको बेजा है refundable के लिए जब भी आपका product आपके पास आए उसको reject करें या फिर जैसे कि आप उचक करके आपको email बताएंगे कि भया अगर dispatch हो गया होगा order आपने साहित कुछ दिनों बात करें अगर आपको order dispatch हो जाता है या फिर deliver हो जाता है तो उसमें आप आपको company कहते है कि जब भी आपके पास order आए यानि आपको product आए तो उसको reject करें और दुबारा हमें email करें कि भीया हमने हमारा यह order ID नंबर था हमने reject किया तो किर्पया करब के हमारा अपना refund जो है हमें वहा हमारा payment जो refund करें तो इस case में मीभी क्या करें या फिर आपका bank details नंबर लेगा कि आप हमें bank details नंबर दीचेए कि हम आपको refund करते हैं और order ID मेंशन करता है इस तरीके से emails होते हैं जो आपको साइड में display पर दिख रहे हैं जो इसकी इन सौट मैंने ले रखी है यह मैंने by the way information के लिए ही लिया था क्योंकि मुझे मैंने वीडियो बनाया था कि जो मीबी पॉड़क्ट होते हैं और को replace या refund कैसे करते हैं उस पर मुझे comments आयते कि आपको आपको जो refund कैसे लेना है अगर किसी पॉड़क्ट को हम पर्चेस कर देते हैं मीबी से तो उसी का ये वीडियो है काफी delay आया है लेकिन आपकी help के लिए मैंने हमेश्चा से कोश comment कर सकते हैं वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक जरूर करें तो इसमें मैंने आपको बता दिया है कि अगर आपने cash on delivery कर रहा है तो आते ही उसको reject कर दीजेगा वह आपका order अपना भी cancel हो जाएगा दूसरी condition में अगर आपने payment कर दिया है तो उसको email करना है मीबी support पर उनको अपना order number mention करना है तो वहां से आपको तुरंती रिप्ले देंगे बीच में कोबीड के वैसे कुछ समय में तो इस तरीके से आप अपना refund भी पासकते हैं easily तो दोस्तों मीबी का मैरा experience मीबी के साथ बहुत बेकार रहा है मैंने कुछ पॉडल्स मीबी के यूज करे बहुत सारी कंपनी हैं मार्केट में तो वीडियो में अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जिरू करें मिलते पर नहीं वीडियो के साथ ओके बाए टाटा एंग थैंक्यू फॉर वाचिंग